अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R Shah. Exit polls vision clear करने की बजाय इस बार के एग्जिट पोल्स ने लोगों को उलझा दिया है। लोगों को तो छोड़िए, पॉलिटिकल पार्टीज और नेताओं को भी उलझन में डाल दिया है, क्योंकि किसी चैनल के ऊपर किसी एक पार्टी को जिताया जा रहा है और दूसरी चैनल और दूसरी एजेंसी का एग्जिट पोल उसी राज्य में उसी पार्टी को हरवा रही है और विपक्षी पार्टी की सरकार बना रही है। अब दो ढाई महीने पहले मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के लिए एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस कर दिया गया था और वो कल नतीजे सामने आ जाएँगे। उसके बाद हम फिर से एक बार वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन बहुत सारे दर्शकों के कमेंट्स आ रहे थे कि कम से कम आप सीट्स कितनी आएगी वो आप बता दीजिए। अब देखिए, व्यक्तिगत रूप से हर किसी का जन्मांक तो मेरे पास है नहीं। सरकार किसकी बनेगी वो हमने बताया, जो एग्जिट पोल में बताया जा रहा है उससे तो हम बिल्कुल सहमत नहीं है। तो चलिए एक आंकड़ा प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं कि किन राज्यों में कितनी सीट्स किन पार्टीज को मिल सकती है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं जहाँ से एग्जिट पोल में कंट्रोवर्सी की शुरुआत हुई, राजस्थान। दो ढाई मतलब ढाई तीन महीने पहले की बात होगी शायद, जब वसुंधरा राजे जी का चेहरा होगा या नहीं होगा उसकी अवढव चल रही थी, मतलब उसकी विडंबनाएँ थी। उससे कुछ दिन पहले ही हमने कह दिया था कि हमें नहीं लगता कि राजस्थान में इस बार वसुंधरा राजे की जी का चेहरा प्रोजेक्ट किया जाएगा, और अगर ऐसा होता है तो आप मान के चलिए कि राजस्थान में बीजेपी की सरकार बनना तय है। सीट्स कितनी मिलेगी? <laughs> अभी इतना इन लोगों ने कैओस कर दिया है और इतनी सारी रिकमेंडेशंस है, तो मैं ये यहाँ पे मेरा एजम्पशन, मुझे नहीं लगता कि ये 80 से 100 वाला मामला है जो बहुत बहुचर्चित बना है, ऐसा मुझे नहीं लगता कि 80 से 100 वाला मामला है। भारतीय जनता पार्टी मुझे लगता है कि राजस्थान में 120 से 140 के बीच में कहीं पे आंकड़ा उसका ठहरेगा, तो क्लियर कट मेजोरिटी राजस्थान में मिल सकती है। एस्ट्रोलॉजिकली हमें लगता है कि इतना क्लोज फाइट नहीं दिख रहा है। उसके बाद बात करें मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश में भी प्रिडिक्शन की गई थी जब कुछ महीनों पहले, चुनाव से कुछ महीनों पहले भारतीय जनता पार्टी का वहाँ पे सुपड़ा साफ लग रहा था, कुछ नहीं है वहाँ पे और इजीली रिटर्न कर जाएँगे कमलनाथ, ये सारी चर्चाएँ चल रही थी। तब एक प्रिडिक्शन की गई थी कि अगर इस बार शिवराज सिंह चौहान को सीएम पद का फेस डिक्लेयर नहीं करती है तो भारतीय जनता पार्टी के लिए मौका बहुत ही प्रज्वल है, उज्जवल है।
कई लोग नहीं माने थे। अब इस बार के एग्जिट पोल जो दिखा रहे हैं 140 से 160 वाला आंकड़ा, हमें ये भी नहीं लग रहा है कितनी प्रचंड जीत होगी। ये अब कि, कितना है, क्योंकि आ, हर किसी का जन्मांक नहीं पता है, लेकिन इतनी प्रचंड जीत के भी आसार नहीं दिख रहे हैं। तो हमें लगता है कि एमपी में 120 से 135 के बीच में कहीं पे आंकड़ा ठहर सकता है। और छत्तीसगढ़ में बात करें तो उसकी प्रिडिक्शन की गई थी कि वहाँ छत्तीसगढ़ में भी कुछ महीनों पहले यही कहा जा रहा था कि भूपेश बघेल जी इजीली रिटेन कर जाएंगे। हमने तब भी कहा था कि चुनाव आने दीजिए, आते आते एंड टाइम पे आपको देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी बहुत ही क्लोज टक्कर में है। लेकिन हमें लगता है जो प्रिडिक्शन किया गया था वो भी मैं बोल रहा हूँ, ढाई तीन महीने पहले का रिवीजन, और फिर यहाँ पे जो आप लोगों का बहुत सारा आग्रह है वो मैं बता रहा हूँ। तो हमें लगता है कि 35 से 45 के बीच में भारतीय जनता पार्टी की सीट्स कहीं पे रह सकती है। तो यहाँ पे भी टफ फाइट तो दे रही है। आज, आज से कुछ महीनों पहले ये आंकड़ा सोचना भी बहुत सारे लोगों के लिए शायद पॉसिबल नहीं था, तो ये यहाँ पे दिख रहा है। तो जो कुछ भी एग्जिट पोल दिखा रहे हैं और जो इतने सारे कमेंट्स आए थे, रियल न्यूज़ पे हमने कल एक वीडियो भी डाला था और बहुत सारे जितने भी स्पेशली जितने भी राजस्थान के परिवार के सदस्य हैं उनसे अनुरोध किया था, अच्छे खासे कमेंट आए। जिस भी क्षेत्र से वो है उन लोगों ने लिखा था कि भाई मैं बांसवाड़ा से हूँ, मैं जयपुर से हूँ, मैं अलवर से हूँ, और उन्होंने अपना फीडबैक दिया है क्योंकि वो धरातल से जुड़े हुए हैं। एस्ट्रोलॉजिकली प्रिडिक्शन क्या दी थी और आप सीट्स का नंबर मांग रहे हो, तो ये मैं देने का सामान्यतः मैं कभी भी सीट्स का नंबर देता नहीं हूँ, लेकिन यो ये जो पचड़ा क्रिएट हुआ है, खिचड़ी क्रिएट हुई है, तो हमें तो दोनों में नहीं लगता। मध्य प्रदेश में जो ये 140 से 160 वाला आंकड़ा दिखा रहा है वो भी हमें नहीं लगता, और राजस्थान में जो 80 से 100 में खेल फंसा हुआ दिखा रहा है वो भी हमें नहीं लगता। लेकिन मुझे अभी भी लगता है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में पूर्ण बहुमति के साथ भारतीय जनता पार्टी सरकार बना लेगी। छत्तीसगढ़ में मामला टफ रह सकता है, लेकिन एज कांग्रेस की ओर रहने की प्रबल संभावना है। अब ये कुछ घंटों की बात है, कल पता चल जाएगा क्यों किस पर किस करवट बैठता है। आशा रखता हूं कि आप लोगों की जितने भी एक्सपेक्टेशंस हैं वो इस वीडियो के साथ फुलफिल हो चुके हैं। RUPEN R. Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। WhatsApp नंबर थंबनेल में दिया हुआ है, कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स डिटेल्स के साथ WhatsApp number nine seven one four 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 three one one zero, nine seven one four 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 three one one zero, उसके ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहाँ पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहाँ पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।